स्वागत है बाई स्वागत है गुज्राइट गवरो व्यात्राना आ प्रस्तान मा आपड़ी वच्चे पर उपस्थीत आधर निया नड़ासाइब आपड़े द्वारकानी धर्ती परहे वाशे त्यारे प्रस्तान करवा विश्वनी साथी मोटी पार्टी ना राष्थी अध्याक्स आधरे नड़ासाइब नड़ासाइब नेव विनंति करीश कि आगरोव यात्रान आजिना प्रस्तान अने 2022 गुजरान विधात जबाना संकर्णाद माटे आप दिप्राकाट्य माटे पधारो आधरे निया नड़ासाइब आधरे निया मुख्यमंद्री भुपेंद्रबै पटल साइब आधरे निया सियार पाटिल साइब आधरे भुपेंद्र यादवजी सव मान चुपन्ना महानुबाहों ने मारी विननती शे क्या आप दिप्राकट्य माटे पधारो डिप्राकट्य निया साथे साथे अब ए हजार बावीशनी विधान सबानी चूटली शे त्यारे हुँ द्वारकाना परंपरागत संखनाद पन करवा माटे आईना भारत मता की भारत मता की बोलो भारत मता की भारत माता कि जाथे साथे दीप्राकट नीशाथwartे बाविष्टने विदान सबानी चुट्लीनों संहटना पढ़ है तो वच्चहिए देभा गर्ण को घुल जोड़ना तालियो थी अपडिया चुट्लीना संखनातने ना दीप्राकट यां वधाविये नहीं हुआ पारत मता की पारत मता की आप अपारत मता की वंदे वंदे खुब खुब आबर अजना कारेक्रमना स्वागत प्रोचन माते हूं प्रदेश भाजपना महामंत्री ने सव्राज जुन्ना प्रबर्बर्याद प्रदेश भारत जनता पार्टी द्वाराज गवरव यात्रानों प्रारम तहिरेयों चैने प्रसंगे आपणा सवनी वचे उपस्तित आ यात्राना प्रारम करावा माटे आपणी वचे उपस्तित थहाचे एवा आपणा सवना राष्टी अद्याक्षन ने संगठनना मागदर्षक एवा आदरनियाश्री जपी नडासहब आपने सौ इमने तार्योती वज़ाविये एमनो स्वागत करें, एमनो सनमान करिए एवाज अपणी वच्चे उपस्ती सतथ आपने जिमनो मागदर्षन मरतु होय बारत सरकारना केबिनेट मंत्री स्री आधनिये श्री भुपेंद्र भाई यादव सहिबनों पर आपने सव ताली होती यहागत करिये, सन्मान करिये अपना सवना संगठन ना माधदर्षक, पेज कमिटी ना पर ने परनेता ने सतत काले करताओने माधदर्षन आपता वो यहा प्रदे सद्यक्ष्री आधनिया सियार पाटिल सहीब नूपन आपने सवताडियोती स्वागत करिये अपना मुख्य मंत्री श्री सरर्ण सभावना आने सतत गुजरात नी जनताने जमनो मार्दर्शन मर्तु होए एवा आधनिया स्री भुपेंद्रबाई पटल सहीब नूपन आपने अद्वार का धिसनी नगरी नी अंदर एमनो पन स्वागत करिये पुर्व मुख्य मंत्री श्री आधनिया वीजेवे रुपानी सहीब पुर्व प्रदेस अध्यक्ष्री अने केबिनेट मंत्री श्री जितुबाई वागानी जी पुरुवा प्रदेश अध्यक्ष्री आर्सी भर्दूसाइब, आपना राज्य सरकार ना सव सनमानिय मंत्री श्रीयों, सव सवराश्ना संससभ्य श्रीयों, धारसभ्य श्रीयों, सव प्रदेश ना आगेवान श्रीयों, अन्या मोटी संख्यमा उपस्तित पोरवंदर द्व पार्का अने अविस्तार माई थी बदारेल सव वहली जनता आप सव नोपन प्रदेश भारती जनता पार्टी वती हुँ हार्दिक हार्दिक हुँ सब्दो थी स्वागत करूँ छू अने आपने बदा जानिया छे के आजे चुटनी पहला अहिती आधनियस्री प्रदेश अप प्रारंब अपना राष्टी अध्यक्षरी आधनिया जेपी नडा साहिब जारे अपनी वत्चे थी करावी रहाचे त्यारे संख नाधने आपने सव ताडियों थी वदाविये पुन्ण एमनों स्वागत करी हुँ मारी वातने या पूरी करूँ चू आप सवनों आबार ध सब दो थी स्वागत करावाद आ काठ्यावाड नी धर्ती एटले में अने मेहमानों ने आवकार्ती धर्ती आपनी वच्चे विश्वनी सव थी मोटी पार्टी एटले भारतीय जनता पार्टी एमना राष्टी अध्यक्ष जर बेहाजार बावीसनी चुटनीनों संख पुनम्बेन माडम पोर्बंदेना सांसत भाहिस्री रमेश भाई धडूक धारसब्य भाहिस्री पभुबा मानेक अने धारसब्य श्री भाई बाभुबाई बोखरियाने विननती करीश क्या आवाप सव भगवान द्वारका धीश्ना पवित्र प्रतिमा प्रसादनी शाल ऐसे आद繼nya नज्ड़ाजीनू सन्मान करो हो कि मित्रों आप्राइं हम से अद्यक्स शन्मान देतो आपने बदा परत न्यूंते द मोट्य चवाट अ की कि युद्या हुआ युद्यश्ना सब्सक्राइब ने परब पाघड़ी पराइट का नाव नगरी चोपाटिया देख्षेन पाघड़ी पे रावी ने सनमान कर अधिक्षे त्यारे अपने वेज़ दफ ने हुआ कर रीज़िते हैं ना प्रभारी अने भारत सरकार्ना के कैबिनेट मंत्री अधने भुपेंद्र यादावजी ना सन्मान माटे देयाउध होवी द्वार का जिल्ला वाजप्तना अध्यक्ष भाइसी खिम्धिवाई जोगाल प्रदेश भाजप्तना उपाध्यक्ष भाइसरी जन्तिवाय अधि अधनी अधिव शाहिद ने आपड़े भगवान द्वार का दिश्नी प्रतिमा एमनी प्रशादी नी शाहल पुष्पकुचापी ने सन्मान करिये मित्रो एविज्रिते अपड़ा पेश्च समितिना प्रणेता अने भारती जन्ता पार्टी गुज्रात ने अन्ना आपना सालस अने सरेश स्वफावना मुखियमा द्री अने जमने आपने जोई हो की गुज्रात निह अंदर एक एक नीनने योळोग Wirs स्वाज्षर स्नी प्रतितिप करावी चलती schreiben यन्ह शाहितachu के प्रमद्रवालों का जिल्ला पंचेद्ना प्रमूख राजी बेन मोरी ने हुविनंति करू क्या हो आप साव मुख्य मंत्री सिन्नों सन्मान करो एक साथ ताल्यों ना वहाद चाते बोला बारत माता की कि बारत माता की अधनिया भूपेंद्रभाई प्रणेता अने छेला बेवरस्मा गुजरात नों रात दिवस समग्रा पृत्वीनी परिक्रमा करी सका इत्रान वक्ष देटलो प्रवाज्यम्न के रोचे एवा अपना प्रदेश अध्यक्स आध्यक्स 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 मंचस्त सव महानुरुभाव ना शन्मानबाद हो आपना गुज्रात राजना लोग प्रिया मुख्यमंत्री अने लोको ना सुखे शुखी ने लोको ना दूखे दूखी हमेशा आपने गमेट यारे मरवा जिये तेर आपनी वच्छेज होए आपने एवाज साल अने सराल अने मुख्यमंत्री अधिन भूपेंद्रभाई पटल सब्सक्राइब ने विनंति करो कि सब यह जार बावी सिटुटनी नुट ने उसांगना देने गुज्रात कवरो व्यात्रना प्रस्थानमा आप नुमार्दर्सन कार्य करता होने आप वादर निपूपेंद्रभाई लिए पर देखेंगे लिए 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 लुट वाए लिए योगेष्वर भगवान सिक्रूष्णनी नगरी द्वार्का खाती भारती जन्ता पाराट पार्टी द्वारा आयोजीत गुज्रात गवरो व्यात्राना सुभारम प्रसंगे अपनी सवनी साथे मंचुपर उपस्थीत कस्मीरसी कन्याक कुमारीयने कच्छती कतक सुधीन पायटीने मझबूत बनावनार आदिरीनी राष्क्री अद्याक्ष्री जेपी नडडाजी केंद्र्यमं whispering प्रदेश प्रवारी श्री भुपेंद्र शी आदव प्रदेश ना यसस्वी अध्यक्ष्टी सी एर पाटीलजी पूरुव मुख्यमंत्री स्री वीजय भाय रुपानी मारा साथी मंत्री स्री जितुपाय वागानी स्री ब्रिजेश भाय मेर्जा स्री किरीट स्री राणा सांसर स्री पुनंबेन माडम स्री राम भाई मुकरिया, स्री रमेजबाई दडूक, स्री मोहन भाई कुंडार्या, प्रदेश महमंत्री तदा सांसर्त्री विनोध भाई चावडा, प्रदेश उपाध्यक स्री डॉक्टर भरत भाई बोगरा, स्री जैन्ति भाई कावडिया, प्रदेश विवा झाल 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 बाजपना कार्यकरताओ शरकारमा होई के पक्समा तेमनी माटे जन्सेवा ए पहलो धर्म छे सात्यों स्वधर्म, स्वधसंस्क्रूती, स्वधेश औने स्वभासाना सववर्दन सवरक्षण माटे बाजपनों एक-एक कार्यकर शाइनीक नी जेम लड़वा आने प्राण्योचावर करवा तत्पर रहे छे गव मातानु समवर्दन होई, यात्रा दामोनों विकास होई, राचिन मंदिरोंनों जिनोद्दार होई, अयोध्याम मा भव्य राम मंदिरों निर्मान होई, श्री नरेंद्र भाईना नेत्रूतमा आपने सव हम्मेसा दर्मना सेवक रहा छिये नरेंद्र भाई नो अथाक परिश्रम और होई, राज्यानी जनताए भर्थय जनतापाटी मां मुकेलों विश्वास रहे लो छे आजनी नरेंद्र भाई ए पंट विश्वास नुवर्तर विकासी चुकवानी नेम राखी छे गुज्रात्यीतेमनी दरेक मुलाकात करोडोय रूपया ना विकास ना कामोनी स्वगाद लए न्यां आवे छे बेर दिवस पहला आज यहां मान्य नरेंद्र भाई गुजरात नी मुलाकाते हता अने चाउद ज़ार करोर रुप्याना विकास ना कामोनी बेट नरेंद्र भाई जन्ताना चन्णे धरीने गया छे एक समये जा विजडी पाणी ना पाया ना प्रश्णों लोकोंने सतावता हता आजे सिक्षन, आरोग्य, उद्योग, एम तमाम शेत्रे प्रगत शीलेवु गुजरात तैमने बनाव्यू छे वड़ा प्रदान सीनी दिर्ग दर्श्टी पूर्णे नेत्रूतोंने कारणे आजे गुजरात विजडी मां सर प्लस राज्य बन्यू छे अने राज्य मां पाणी ना प्रश्टन दूर करी हजारों किलोमीटर लांबू वाटर डिस्ट्रिबिशन नेट्वर्क अने कैनल नू नेट्वर्क तैयार भयू छे गुजरात मां विकास नू वुरट्वरूक सी नरेंद्रभाय मोधिये तेमना परिश्रमना परिश्य वाती सिच्यू छे राज्य निया अत्यासिक विकास यात्रा पाचल तेमनी महनत देट दर्श्टियने पार दर्शी नेत्रूत्व छे गुजरात छेल्ला आठ वरस्ती डवल एंग्जिन सरकार नो लाब मडी रहो छे नरेंद्रभाय ना नेत्रूतों मा बाज़प सरकारे गरीबो वंचीतो आवास विहाना परिवारों साउने विकास नी तकापी चेने आर्थिक उन्नतिनो आधार आपयो छे पहली वार राज्यमा एक करोड सित्ते लागती वधू गरीबोना बैंक खाता खुल्या दस साणा दस लाग परिवारोंने प्रदान मंत्री आवास योद्ना अंतरगत गर्नू छत्र मड़ी छे चत्रीस लाग जेकली माता बेहनोंने सगडी चुलाना दुमालासी मुक्ती मड़ी छे हने उज्वला योद्ना मा गैस ना कनेक्शन मड़्या छे गुजरात मा एक करोड 48 लाग लोकोंने प्रदान मंत्री जन सेवा आरोग्य योद्नाना काड आपया छे पांच लाग रुप्या सुधीनु सार्वाननु विवा कवच आपयो छे राज्यानी आवती काल समा बालको अने तेमने जन्मा अपनारी सगर्बा माताना पोशन माटे एक जार दिवस सुधी विना मुल्य पोशन समहार आपती मुख्य मंत्री मात्रू शक्ती व्योद्नानों आदनी वड़ा प्रदान सिना जहसते वड़ोद्राती आपने आरंब कराव्यो छे करोना काल मा कोई ने भुख्यू सुईन न जव पड़े तेवी सम्वेद नाथी 21 लाग अंत्यो जई परिवार ना 3,48 लाग लोको ने विना मुल्य आज आप्यू छे गुजरात नी गती प्रगती अने विकास ना आवा तो अनेक उधारण आपनी सव नी सामेच छे आदरने नरेद रभायना नेत्रूतों मा आरंबेली आ विकास र्यात्राना आपने सव साक्सी रहा छे विश्व भरमा अजे गुजरात नी वड़क सासिक अने महंतु प्रजा तरीके नी छे गुजरात नी आ समध्दार प्रजाने बाजब सरकार नी प्रतिबद्धता जन कल्याना कारियों अने लोगहित लक्सी नितियों ने हर अम्मेश वदाव्याचे अने वदावती रेसे एवो मने पाक को विश्वास से आ गुजरात ना गुजरात ना गुजरों ने वदू उजागर कर से एवी द्वार का दिशना चारणों मा प्रासना करी विर्मुचू बारत मादा की जे वंदे मात्रम जैजे गर्वी गुजरा खुब खुब आबार आदेनी मुख्यमंत्री से आपना मुल्य माक दर्सन माटे मित्रों होवे आपना जैनी आतूरता धिरा जोहरी आशी ए आपना राष्टी अधियक्स आदेनी नड्यासाइब आपनी वच्चे दिल्ली थी आवी नाजे सवार माएक यात्रानों प्रस्थान करवा माटे आपड़ी वच्चे पधार से त्यारे ओं नड्यासाइब ने विनंति करूं के साहिब आप 2022 भारती जन्ता पार्टी नी विदान सभानी चुरुणी ना संघनाद समये भगवाल स्रीकुष्ण नी धर्ती एटले द्वारका नी नगरी पर्थी कारे करता ने अपनु माग देसा ना आपओ अधीन नटासेट ज़िए हुए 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 मंुए भारत मता की ना पर्यूंस आज के इस गवियात्रा के मंच पर उपस्थित हमारे गुज्रात प्रदेश के लोगप्रिय मुख्यमंत्री सम्मानिय भुपेंद्र भाई पटेल जी हमारे भारतिय जंतापार्टी के बहुत ही जुजारू और कर्मशील अध्यख्ष सम्मानिय सियार पाटिल जी भारत सरकार में मंत्री और हमारे वरिश सयोगी श्री भुपेंद्र भाई यादव जी हमारे पूर्व मुख्य मंत्री और हमारे वरिश सयोगी सम्मानिय विजे भाई रुपानी जी पूर्व में अध्यक्ष रहे श्री फल्दू जी पूर्व में अध्यक्ष रहे और वर्तमान में मंत्री जीतु भाई वगानी जी विनोध भाई चावडा जी हमारे महंद्र कुमार मुझपारा जी जो केंद्रिय मंत्री हैं हमारे जहिंत भाई कवारिय जी हमारे भारत भाई बोग्रा जी कृष्ण राना जी मोहन भाई कुंडारिया जी रमेश भाई उनम बेन मदान जी जो हमारी सांसद है राजेश भाई चुडास्मा जी नारायन भाई राम भाई मोकरिया जी प्रभू मानेक जी प्रशांद भाई जी और हमारे यहां के जिला के अध्यक्ष किरीड भाई सम्मानित मंच और यहां इतनी बड़ी संक्या में इकत्र आए देवी और सजनों मात्री शक्ती मेरे युव साथ ही मेरा यह सौभाग्य है कि मुझे आज इस गौरव यात्रा में आने का मौका मिला है और हम जानते हैं कि जो हमारी यहां क्षेत्रिय बागेर कम्यूनिटी जिसको हम अपने यहां के लोग कहते हैं उसके खमीरवन्ती समुदाए के लोग जो अपना जीवन देश भक्ती के साथ ओत प्रोत रहते हैं ऐसी ऐसे समुदाए ने जिसने अंग्रेजों के भी छक्के छुड़ाए लड़ाए लड़ी और लड़ाई लड़ी और लड़ाई लड़ते लड़ते उन्होंने अंग्रेजों को भी कहा कि हमारा एक ही राजा है राजा रंचोर द्वार का अधीश ऐसे पुझ्जिस्थान को मैं नमन करता हूँ और आपने जो मुझे पगड़ी पहनाई है उसको मैं पूरी इज़त के साथ धारण करता हूँ मित्रों यह द्वार का अधीश की नगरी यह नागेश्व जोतिलिंग की धर्ती इसको मैं जहां नमन करता हूँ वहीं से प्रेणा लेकर के गौरव यात्रा के प्रस्थान की शुरुवात की घोशना भी करता हूँ और इस गौरव यात्रा के माध्यम से नहीं सिर्व प्रदेश में बलकि देश में जो गौरव का संचार होगा जिसको हमारे कारे करता सब जूर ले जाएंगे उनको मैं बहुत-बहुत सादुवाद भी देता हूँ और बधाई भी देता हूँ मित्रों ये गौरव यात्रा जो द्वार का धीश की नगरी से प्रार्म हो रही है ऐसी पांच यात्राएं गुजरात में शुरू हो रही है आज एक महसाना में भी यात्रा शुरू हुई कल अमित भाई आएंगे और तीन सानों से और शुरू करेंगे एक यात्रा हमारे आदिवासी भाईयों को समर्पित होगी भगवान बिरसा मुंडा को याद करते हुए आदिवासियों के गौरव के लिए और आदिवासियों ने देश के गौरव के लिए जो काम किया है उस गाथा को लेकर के वो यात्रा निकलेगी लेकिन मित्रों ये गौरव यात्रा सिर्फ द्वारका धीश की गौरव यात्रा नहीं है ये गौरव यात्रा सिर्फ गुजरात की गौरव यात्रा नहीं है ये गौरव यात्रा देश के गौरव यात्रा की है और ये देश के गौरव यात्रा इसलिए है कि ये गौरव जो दुनिया में स्थापित करने में भारत के ये शुश्वी प्रधान मंत्री ने कारे किया है उसकी गंगोत्री भी गुजरात की धर्ती है ये भी हमको याद रखना चाहिए मित्रों गुजरात संतों की धर्ती रही है गुजरात भक्तों की घर्ती रही है गुजरात समाज सेवियों की धर्ती रही है गुजरात समाज सुधारकों की धर्ती रही है गुजरात राजनेताओं की धर्ती रही है गुजरात देश भक्तों की धर्ती रही है गुजरात राश रही है गुजरात देश को एक सूत्र में पिरोने वाले लोपुरुश हमारे सरदार पटेल की धरती रही है यह हमको याद रखना चाहें। और यह धर्ती भारत को आधुनिक भारत बनाते हुए यह शुस्वी बनाने वाली नरेंद्र मोदी जी की धर्ती रही है यह भी हमको याद रखना चाहिए मित्रों मोदी जी ने सिर्फ देश को की सेवा ही नहीं की है मोदी जी ने सिर्फ देश में नए आयाम ही स्थापित नहीं की है मोदी जी ने देश की राजनीती की संस्कृती बदल डाली है यह हमको ध्यान में रखना चाहिए एक समय था जब पॉलिटिक्स का मतलब होता था कमिशन एक समय था पॉलिटिक्स का मतलब होता था प्रश्टाचार अनाचार कुर्शी से चिपकना लोगों के भोखा देना खुद मेवा खाना मोदी जी ने इस संस्क्रिती को बदल डाला कमिशन के बदाएं मिशन मना करके देश की सेवा में जुट गए बरश्टाचार समाप्त किया लोगों को सेवा भाव से कुर्सी पर आने दिया सेवा के साथ चलो और विकास की नई रंडीती के तहट विकास के कारे में जुटो यह मोदी जी ने कहा आज भारत की राजनीती की संस्क्रिती बदल गई है कोंग्रेस पार्टी के लोगों को समझ में नहीं आ रहा है कि अब हम राजनीती में करेंगे तो करेंगे क्या क्योंकि हम तो आए थे मेवा खाने हम तो हम तो आये थे देश के नाम पर परिवार की सेवा करने हम तो आये थे वल्षवाद को बढाने हम तो आये थे अपने घर को भरने लेकिन मोदी जी ने गुजरात की जनता को और भारत की जनता को अगाह करा दिया कि अब मेवा खाने वाले नहीं रहेंगे सेवा करने वाले रहे कमिशन खाने वाले नहीं रहेंगे मिशन के साथ चलने वाले लोग रहेंगे अब विनाश की और ले जाने वाले लोग नहीं रहेंगे विकास की और ले जाने वाले लोग ही रहेंगे इसलिए आज वन्षवाद परिवारवाद इसको धत्ता दिखाते हुए हम चल पड़े हैं मित्रों आप गजब की बात देखोगे मेरा आपने परिचे कराया तो मुझे कहा कि मैं दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी का अध्यक्ष हूं मित्रों यह सौभाग्य अब किसी और को नहीं मिलता है यह राष्ट्रिय पार्टी वैचारिक पार्टी दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी अगर है तो वह भारतिय जंता पार्टी है यह हमको याद रखना चाहिए हिए कि बाकि सभी पार्टियां कोई नशनल पार्टी नहीं रह गए कोई राष्ट्रिय पार्टी नहीं और मैं पूरी जिमेवारी के साथ कह रहा हूं कॉंग्रेस भी स्पुड़गई गाण्गेस भी कमजोर हो करके शख़ें गई और नहीं आप राश्ट्रेशह पार्टी रह गई है न ये भारति पार्टी रह गई है अब ये सिर्फ भाई बहन की पार्टी है बाकि सब ताली बजाओ थाली बजाओ जुट्ती पाओ तुमारा कोई काम के वर्शभात 강ण require कि जम्मू कश्मीर देखो PDP National Conference परिवार की पार्टी पंजाब में आओ शुरुवनी अकाली दल परिवार की पार्टी हर्याना में जाओ चोटाला का परिवार परिवार की पार्टी उत्तर प्रदेश में जाओ 24 करोण का प्रदेश समाजवादी पार्टी परिवार की सोय मुलायम सिंग यादव और अखिलेश की पार्टी बिहार में आओ आर जेडी लालू यादव तेज़स्वी यादव परिवार कीपार्टी बंगाल में जाओ पीशी भाईपो ममता और उसका भदीजा अभिशेक परिवार की पार्टी जारकंड में जाओ श्रीबू सुरेन हेमन सुरेन जारकंड मुक्ति मोर्चा परिवार की पार्टी उरिशा में जाओ बीजू पतनायक परिवार की पार्टी व्यक्ति की पार्टी अंद्रप्रदेश में जाओ जगनम की पार्टी यसर परिवार की पार्टी अब तेलंगाना बजाओ के सी आर केशव चंदर्शेकर रहा हो तेलंगाना राज्य समिती टी यारेस खुद मुख्यमंत्री बेटा मंत्री दामाद मंत्री बेटी MP की केंडिडेट पोता आना बाकी है बाकी सारा परिवार की पार्टी ना बची नहीं तो यह भी परिवार की पार्टी हो गई थी यह भी हमको ध्यान रखना है अब जा करके जब शिंदे साब आये हैं तो उन्होंने विचार की बात की और परिवार की पार्टी तूटी मित्रों यह भारतिय जनता पार्टी है अकेली जो विचारों की पार्टी है अकिल भारतिय पार्टी ہے उपर से लेकर नीचे तक यह विचारों से लैस और विचारों क्रप्रती समर्फित पार्टी ये हमको ध्यां मेर रखना चाहिए और इसलिए आधरणिय आ nuc outroी जी ने विकास के नय आयाम्तaj किये नये मंत्र दिये क्या मंत्र दिया सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रयार इससे पड़ा समाजवादी नारा नहीं हो सकता सबको साथ लेकर चलने वाला लोग कहते थे समाजवादी पार्टी यह समाजवादी तो बन गए कैप्टलिस लेकिन सबकी चिंता करने वाला अंतिम पाइदान पे खड़े हुए व्यक्ति की चिंता करना यह मोदी जी का लक्ष रहा है और उन्होंने उसी तरीके से काम को आगे बनाया है मित्रों आज जब हम विकास के बारे में और गौरव यात्रा के बारे में चर्चा कर रहे हैं तो मैं कुछ बाते आपके सामने कहना चाहूंगा आज कि दुनिया में इंग्लेंड को हराते हुए अब भारत पांच्वां सबसे बड़ा आर्थ आर्थिक जगत का प्रदेश देश बन गया है कि यह 75 साल में आदर्णिय मोदी जी ने देश को इतना आगे बढ़ाया कि हम फिफ्ट लार्जेस्ट एकॉनमी बन गए पांच्वी दुनिया की सबसे बड़ी आर्थिक जगत के सरा देश बन गए उसी तरीके से सारी दुनिय कोर्णा से मार खा करके आर्थिक मंदी की और चली तो भारत आर्थिक दृष्टी से आगे बढ़ने के लिए मोदी जी के नेत्रतों में चल पड़ा वो भी हमको ध्यान में रखना से मैं गुजरात की धरती पर हूं यह डबल इंगन की सरकार है नीचे भुपिंदर भाई की सरकार है उपर मोदी जी की सरकार है इसका अंतर यह पड़ा है कि एक्सपोर्ट में गुजरात नंबर एक पर खड़ा है और इसके साथ सथ 17 प्रतिशत का एक्सपोर्ट का एजापा हुआ है 17 प्रतिशत आपको जान करके खुशी होगी कि मर्चैंडाइज में हमारे 31 लाक कर का हमारा एक्सपोर्ट बढ़ा है यह भी हमको ध्यान में रखना चाहिए एक समय था जब हम कहते थे कि कुछ नहीं हो सकता कि सब कुछ लुट गया यहां कुछ हो ही नहीं सकता यह तो ऐसे ही चलेगा आधर्णिय मोदी जी ने मंत्र दिया कि ऐसा नहीं चलेगा बदलाओ करना है बदलाओ होगा बदल सकते हैं मोदी है तो मुम्किन है इसको साबित करके दिया कि मित्रों आज गती शक्ती में सौ लाक करोर रुपए का कारिक्रम ले करके गती शक्ती के दिश्टी से विकास के नए आयाम लिखने का हम लों ने तैक किया है मित्रों में यहाँ पर जब यह नए आयाम आपके साथ चर्चा कर रहा हूं तो मैं आपको यह भी बताना चाहता हूं कि देश बदला है मोदी जी के नित्रुत में विश्वास बढ़ा है मोदी है तो मुम्किन है यह संभव हुआ है कि मैं आपके साम somesay 2 उदारण देना चाहता हूं एक उदारण देना चाहता हूं मैं पूर्व में स्वास्त मंत्री रहा हूं इस देश में 25 से 30 साल लग गए एक बीमारी की दवाई को आने में चाहे चाहे टूबर क्लोसिस हो जाहे टेटन सो चाह स्मॉल पॉक्स हो जाए जापानी बुखार हो चाहे पोलियो हो इस देश में किसी भी दवाई को आने में 25 से 30 साल लगे लेकिन कोरेना जब आया तो मोदी जी कि ने हमारे साइंटिस्ट को हमारे सारे साइंटिस्ट को प्रोट्साहित किया भारत सरकार की तरफ से मदद दी नौ महीने में दो-दो वैक्सीन बनाई और देश को हमकोर्ना मुक्त करने के लिए हम अगरसर हो गए आज आप सब लोग यहां बैठे हैं किसी के भी चेहरे पर म पास्क नहीं है सब नजदीक नजदीक बैठे हैं यह संभव इसलिए हुआ है कि आपने 270 क्रोड डबल डोज लगाकर और बूस्टर डोज लगाकर मोदी जी का सुरक्षा कवच पहना हुआ है स्वास्त का कवच पहना हुआ है यह अंतर और एक समय आपको मालूम होगा यही टीका है यह तो बीजेपी का टीका है अब चुपके चुपके खुद लगवा लिया आए फ Muss लगवा लिया और दूसरों को बोला कि यह ना लगाओ ऐसे निताओं को रहना चाह explosive क्या है यह कॉंग्रेस पार्टी के लोग बोलते थे आ कि वी आ अंक हमारे उपर experiment कर रहे हो तुम हमारे स्वास से खिलवार कर रहे हो आज 270 करोड डोजिज लगा है और इसके साथ साथ भारत ने 100 देशों को 20 करोड वैक्सीन पहुंचाया है और 48 देशों को मुफ्त में 2.5 करोड वैक्सीन पहुंचाया है यानि भारत लेने वाला नहीं अब देने वाला भारत हो गया यह भी हमको समझना है मित्रों जब गोरव यात्रा की बात करता हूं आप बताएए आज से चार-पांच महिने पहले पांच महिने पहले यूक्रेन में हमारे बच्चे फसे थे कि नहीं फसे थे 22,000 बच्चे फसे थे यह हमारे प्रधान मंत्री मोदी जी थे जिन्हों ने सीधे पुतिन से बात की जिसने सीधे जलेस्की से बात की और जिन्हों ने युद को रुकवाया और 22,000 बच्चों को सुरक्षित निकाल करके भारत पहुंचाया जिसमें 2000 बच्चे गुजरात के भी थे यह बदलता भारत यह बदलती दस्वीर और दूसरे देशों के भी बच्चे भारत का तिरंगा लेकर के वह भी निकल पड़े वह भी उसमें से आगे यह है जिसको हमको गौरव यात्रा के दृष्टी से आज समझने की जरुरत है जान जो काम जो विकास के नए आयाम लिखे गए वो सदा सदा लोग याद रखेंगे अभी फाउंडेशन स्टोन रखा गया चार हजार चार सो क्रोड के प्रोजेक्ट का भुज में फाउंडेशन स्टोन आधरनिये प्रधान मंत्री जिन रखा उसी तरीके से कच ब्रांच में जो सरदार्ट सर्वोवर प्रोजेक्ट है उस कैनल के काम को लिए उसका भी शुरूआत कर दी गई उसका भी स्वी गनेश कर दिया गया जो सिचाई के लिए केनाल था जो कच्छ और ड्रिंकिंग वाटर के लिए जो 948 गाओं को मिलना था दस शैरों को मिलना था उसका भी काम जो है उसको भी शुरू कर दिया गया है दाहुद में डिस्ट्रिक सदर्न एरिया में रीजेनल वाटर सप्लाय स्कीम इसको भी 840 करोड रुपे के कारे का भी श्री गणेश आदर्निय प्रधान मंत्री जी ने कर दिया है हम जानते हैं कि वर्ल्ड क्लास का ओलम्पिक का स्टेडियम भी बन रहा है तो वह भी गुजरात की धर्ती पर बन रहा है और आने वाले समय में वह एक हमारे लिए आन बान शान के साथ खड़ा खेल जगत में अपने आप में हमको एक मिसाल मिलेगी मित्रों मैं यहाँ पर ट्रडिशनल मेडिसिन जाम नगर में जिसका शिला ने आज प्रदान मंत्री मोदी जी ने रखा है वह जाम नगर को दुनिया के रक्षे पर खड़ा करेगा यह गौरव प्रदान हमको करेगा यह भी हमको समझना चाहिए और मैं पूनम जी को भी उसके लिए बदाई देना चाहता हूं उनको शुब कामनाय देना चाहता हूं उसी तरीके से हमारे रुपानी जी बैठे हैं आज अल इंडियान सब मेडिकल साइंसे राज कोट में तैयार हो रहा है वह भी समर्पित होगा आपने उस बात को रखा था मैं भी स्वास्त मंत्री था आधर निया प्रदा करना चाहिए और काम करना चाहिए मित्रों यह जो आपके हाँ विद्या समीक्षा केंद्र बन रहा है यह विद्या समीक्षा केंद्र भी अपने आप में लगभग तीन लाख टीचर्स को और एक करोण विद्यार्थियों को और लगभग 54,000 स्कूल की एक्टिविटी को को मॉनिटर करने का इंतिजाम होगा यह देश में पहला मॉडल है जो गुजरात का गौरव बना है शिक्षा के शेत्र में उसको भी हमको समिनना चाहिए कि मित्रों मैं यह सारी बात है आपके सामने इसलिए कि मीडिया इस बातों को लोट करें कि कि हमने आपके सामने आकर को इस इधर लगए कि वह हमने वह बात कि है जो गुजरात की धरती से आगे बढ़़ा है और विकास में मैं आया आयम जिसने쪽에LEकाय उस पार्टी करती है और कोई पार्टी नहीं करती है हम अगर गौरवगान कर रहे तो भारतिये जंता पार्टी का गौरवगान नहीं कर रहे हैं हम गौरवगान कर रहे हैं तो जो हमारी सरकारे डवल इजन की सरकार ने गुजरात के लिए जो काम किया है उसको बताने का प्रयास कर रहे हैं और गुजरात को जो गौरव मिला है उसकी हम चर्चा को मुत्रों और मैं मीडिया के साथियों से भी पूछूंगा क्या दुनिया में गुजरात मॉडल पूरे दुनिया में चर्चा का विशय बना है कि नहीं बना है यह गुजरात मॉडल अगर चर्चा का विशय बना है तो यह समझो कि गुजरात का गौरव है यह गुजरात का सारे डबल इंजन की सरकार में भुपेंद्र भाई ने उसको धर्टी पर उतारा विजय रुपानी जी ने उसके ताकत लगाई तो उसको मोधी जी का अशेरवाद मिला यह भी हमको ध्यान में रखना चाहिए और उसको समझ बित्रोभ सूरत में डाइमेंड रिसर्च का जो मर्केंटाइल सिटी के रूप में स्थापित हो रहा है वह भी हम सब के लिए बहुत ही महत्तुपूल विशे है गुजरात आज दूसरे नंबर पर पावर जनरेशन में खड़ा है दूसरे नंबर गुजरात पहला स्टेट है जिसने सोलर पावर पालिसी बनाई और सौराष्ट्र नर्बदा अव्तरन इरिगेशन की स्कीम जिसमें सौनी योजना के तहट साथ जिलों में सौराष्ट्र के 18563 करोड रुपे की लागत से वहां पर भी सौनी योजना में इरिगेशन के कारे को आगे बढ़ाया है एक करोड से ज्या की सरकार ने किया है प्रधान मंत्री जी के आशिरवाद से मित्रों यह आई उश्मान भारत यह उज्वला यह उजाला यह स्वस्ता अभ्यान यह स्वाग्य योजना यह 100% इलेक्रिसिटी इसमें तो गुजरात नंबर एक पर है ही है आपने महिलाओं के लिए स्वस्ता इसके लिए मैं आपको बढ़ाई देना चाहता हूं आपने 100% इलेक्रिकेशन कर दिया इसके लिए मैं आपको बढ़ाई देना चाहता हूं आज यहां पर कोई भी गैस के चूला के बगैर नहीं है इसके लिए मैं आपको बढ़ाई देना चाहता हूं आज आपके हां कोई गरीब व्यक्ति आई उश्मान भारत के हेल्थ कवर से बाहर नहीं है इसके लिए भी मैं आपको बढ़ाई देना चाहता हूं यह डवल इंजन की सरकार को भूपेंद्र जी ने धर्ती पर उतारने में कोई कसर नहीं छोड़ी है प्रदानमंत्री गरीब कल्यान अन्योजना हो मुझे जानकर खुशी है कि तीन करोड लोग गुजरात के उसका लाब उठा रहे हैं उसी तरीके से हमारे हाँ जंधन योजना में एक करोड सत्तर लाख लोग जंधन योजना से जुड़ करके केंद्र की स्कीमों का फाइदा उठा रहे हैं प्रदानमंत्री किसान सम्मान इसमें भी किसानों का लाब हो रहा है मित्रों कि स्वच्च के सर्वेक्षन में गुजरात नंबर दो पर खड़ा है गुजरात वडोधरा एहमदाबाद यह वह शहर हैं जो देश के टॉप 11 शहरों में जोड़े जाते हैं यह भी हमको याद रखना चाहिए मित्रों गुड गवर्नेंस के इंडेक्स में गुजरात नंबर एक पर खड़ा है उसी तरीके से लौजिस्टिक परफॉर्मेंस में उसके भी इंडेक्स में गुजरात जो है वो नंबर एक पर खड़ा है एक्सपोर्ट में भी जैसा मैंने कहा कि हम पहले रैंक पर गुजरात खड़ा है औ आवर सर्प्लस स्टेट बन गया है इस ऑफ डूइंग बिजनेस में हम पहले पाँच राज्यों में आते हैं वह भी गुजरात का गौरव है मित्रो मैं इस तरीके से अगर आपके सामने गिनाना शुरू करूं तो गुजरात की गाथा कभी समाप्त नहीं होगी शिक्षा के द की तरीके से इंस्टिट्यूशनल डिलिवरी में भी आप संतानवे प्रतिशत पहुंच गए यह गुजरात की माताओं को गुजरात सरकार की सबसे बड़ी अनुपम देन हैं जिसको हमको ध्यान में मित्रो मैं आप से एकी बात कहने आया हूं कि यह जो गौरव यात्रा है गौरव यात्रा गुजरात में जो परिवर्तन किया है जिस परिवर्तन को लेकर के हम आगे बढ़े हैं उसको जनता तक पहुंचाने का माध्यम रहा है मैं आप सबसे यह निवेदन करूंगा कि आप गाओं गाओं जाएं शहर शहर जाएं घर गर जाएं और सब को सीधी सी बात बताए कि आज गुजरात जिस जगह पर खड़ा है यह ऐसे ही नहीं खड़ा हो गया बहुत लोगों ने गुजरात को नुक्सान पहुंचाया था लंबे समय तक गुजरात की उपेक्षा हुई थी लंबे समय तक गुजरात भरष्टा चार दंगों में फसा हुआ था लंबे समय तक गुजरात में कर्फ्यू देखा था आज के बच्चे तो कर्फ्यू नाम की चीज़ भी नहीं जानते हैं यह इसलिए संबह हुआ है कि की साल पहले मौदी जी ने इस प्रदेश की बागदोर समाली और उसके बाद हमारे मुक्यमंत्रियों ने इसको समाला और गुजरात आज आगे बढ़कर के ख़डा हूँता लुज्तो यह शांती प्रियव प्रदेश यह विकास के नय आयाम लिखने वाला प्रदेश यह देश का नंबर एक हम अ गौर्व के साथम इस तियास लिखा हुए प्रदेश इसने नह नह आयाम सापित किये हैं और इस आ आशिरवाद देने के लिए आप उस आशिरवाद को प्राप्त किजिए इस गौरव यातरा को गाउं गाउं ले जाए विधान सवाश्रा लेजाईए अपने संदेश को पहुंचाएए लोगों का अशिरवाद लीजिये और गुजरात के विकास यात्रा को आगे बढ़ाईए यही मैं कहने के लिए आया हूँ आपने बहुत शांती से बड़ी गर्मी में लेकिन मेरी बात को बहुत शांती से सुना इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद जै भारत जै गुज्राइब खुब खुब आपार अध्यक्षाइब अबार विजी माटे प्रदेश उपाध्यक्ष जन्तिभाय कवड याने विननती करूँ विश्वने जै मार्क दसन आपी रेशे ये वी पाल्टी जै सता चलावी रेशे येवा आपना पाल्टी ना राष्ट्य अध्यक्ष जै भी नेडा जी अपना प्रभारी भुपेंद्र जी आपना मुख्य मंत्री जै आजे एक दम गुजरात ने अंदर घर-घर माजे प्र का मुख्य मंत्री अने गुजरात ने अंदर हजारों कार्य करता मा शंगठन नो प्राण पूर्णाड आपडास अध्यक्स यार पाटिल जी तन माजी